Very good morning friends, कैसे हैं आप लोग? Hi friends, how are you? I hope कि सभी लोग बढ़िया होंगे, मजे में होंगे, पढ़ाई लिखाई भी बहुत मजे में चल रही होगी। अब आ, अभी बिल्कुल विंटर चल रहा है और आप सभी लोग पढ़ाई को बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं कर रहे होंगे। सो हेलो एवरीवन, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग ठीक ठाक पढ़ाई लिखाई भी कर रहे होंगे। सो, एक दफे आ जाए, पहले विंटर से मैं भी आपको देख कर थोड़ा सा सर्द में रहता हूँ। आ जाए सर, आ जाइए। ओके, सो फटाफट पहले आ जाइए लोग, फिर क्लास को हम लोग स्टार्ट कर लें अपनी। So first join me guys, सभी लोग मुझे पहले फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, then we start. Hello everyone, आ जाए sirs and ma'ams. Okay good great, मैं देख लूं पहले सभी लोग आ गए हैं, फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। फटाफट एक काम कीजिए, जो लोग आ चुके हैं क्लास को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ठीक है। मैं पवन सर सुबह आपके लिए 8 बजे रेगुलरली, रेगुलर बेसिस पे आपके लिए current affairs लेके आता हूँ, मंडे टू संडे लेके आता हूँ। कुछ भी न्यूज छूटनी नहीं चाहिए अपने लिए, इसलिए मेरी पूरी कोशिश होती है फटाफट आ जाइए, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। ऑफकोर्स सारी न्यूज तो हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता है, बट जो हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है वो सारे के सारे न्यूज हम लोग कवर करते हैं, ठीक है ना। सो प्लीज आ जाए सभी लोग, आ जाइए फटाफट जुड़ जाइए, कनेक्ट हो जाइए, फिर हम लोग फिर क्या करते हैं, अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं, right sirs and ma'ams. So चलिए आ जाए सभी लोग फटाफट, पहले तो आ ही जाइए, फिर हम लोग बात करते हैं, ठीक है sirs and ma'ams. Okay great great, देखो कौन कौन आ गए हैं। सो आ जाए sirs. Okay, very good morning, very good morning to all of you, very good morning to all of you guys. Okay, very good morning to all of you. Okay sirs and ma'ams, right. Okay sirs and ma'ams, आ जाइए sir, very good, join me fast, फटाफट ज्वाइन करें मुझे पहले, आ जाइए सर। ओके सभी लोग लगभग लगभग आ रहे हैं, आते रहिए, पहले आ जाइए सब फटाफट। Suman, Karunesh, doc B K, Gunjan Kumari, Rohit, good morning, this okay, Pramila, Sachin, Alka Patel, hi hi everyone. चलिए आ जाइए सभी लोग, हम लोग फटाफट अपने क्लास को शुरू ही कर लें पहले। सो, आप लोग आते रहेंगे, हम लोग अपना काम शुरू कर लेते हैं, ठीक है। सो, डेली हम लोग सुबह बात करते हैं सुबह आठ बजे current affairs के शो में, जहां हमारी न्यूज जो होती है वो सारी जगह से सेव्ड होती है, फिल्टर्ड होती है। The Times of India, the Hindu है, टाइम्स ऑफ इंडिया, आप जानते हैं, Indian Express, PIB, DD News. So कोई भी न्यूज छूटने की छूटता नहीं है। हम कोशिश करते हैं जो भी आपके एग्जामिनेशन का इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी ऑफकोर्स न्यूज तो बहुत सारे होते हैं, पूरा अखबार भरा पड़ा रहता है, लेकिन हमारे काम की जो इतनी न्यूज होती हैं, जो एग्जामिनेशन इंपॉर्टेंट है, उन सारे न्यूज को हम लोग कवर करने की कोशिश करते हैं। मैं कवर करने की कोशिश करता हूँ। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तब तक आप लोग प्लीज एक बार लाइक और शेयर फटाफट कर दीजिए। तब तक मैं थोड़ा सा आपको आगे लेकर चलूं, लाइक भी नहीं किया आप लोगों ने। So it's about your Pawan sir. This is about your Pawan sir. More than 10 years of teaching experience, a doc teacher panel में भी रहा हूँ, Delhi University, expert mock interview panelist, examination planner and strategist, mentor more than 70,000 plus students. And मेरे साथ जुड़ने के लिए आपके पास Polity गुरु का ये जो है सो आपके पास टेलीग्राम ग्रुप है, Polity गुरु के चैनल पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं, ठीक है ना। Unacademy का प्रोफाइल मेरा लिंक है Pawan dot Kumar dash nine zero zero three, ठीक है सर। अनमैप्स। चलिए आप लोग एक नूतन प्रयास मैंने शुरू किया है जो कल से आप लोगों का काफी सपोर्ट मिला, काफी प्यार मिला इसके लिए। आ, ये इनफैक्ट ये प्यार आपका खुद के लिए होगा अगर आप इस प्रोग्राम को, इसको सपोर्ट को, इसको करते हैं, ठीक है ना। Because कि अभी आप जानते हैं कि जिस तरीके से एम लक्ष्मीकांत सर की किताब जो है वो that is very important, that is a bible for Indian polity for all student जो कि यूपीएससी के लिए तैयारी कर रहे हैं। उसी तरीके से आपके लिए क्या है, स्पेक्ट्रम का सीरीज भी है। तो स्पेक्ट्रम को लेकर के हम लोग अभी क्लास शुरू करें। रात के दस बजे कल हमने शुरू किया था एमसीक्यू के माध्यम से। आज हम लोग उसके कंटेक्स्ट के बारे में आज चर्चा करेंगे, यानी कि पूरी क्लास हम लोग वहां डिस्कस करने वाले हैं। So you don't forget to join it. आज भी रात के दस बजे होगा, लेकिन उससे पहले दो बजे दिन में आपका BEAT का प्रोग्राम भी होगा, जहां हम एम लक्ष्मीकांत सर की किताब को चैप्टर वाइज डिस्कस कर रहे हैं, राइट। सो अगर आप जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं Unacademy पे ऐप पे आने के बाद आपको एक कोड मांगेगा कि ताकि आप फ्री जितने भी आपके पास लेक्चर्स हैं, current affairs हैं या क्विजेस हैं, कुछ भी हैं, उन सभी को एक्सेस करने के लिए ये कोड आपको डालना है PAWAN10 का। PAWAN10 का कोड डालेंगे और इनफैक्ट जो कोई भी Subscription लेना चाहते हैं the same code आपको यूज करना होगा टेन परसेंट ऑफ के लिए। तो unlock app by PAWAN10 code PAWAN10 without any gap, PAWAN10 का कोड आप अप्लाई करेंगे, get ten percent off discount, right. इसके अलावा current affairs का रिवीजन एंड इवैल्यूएशन भी चल रहा है दो हज़ार इक्कीस और बाईस, उसके BEAT भी अपना चल रहा है। सो आपके पास दो हज़ार इक्कीस और बाईस के लिए एम लक्ष्मीकांत सर की किताब है। So these are on Unacademy app. Unacademy के ऐप पे जाने पर आपको मैं फिर से बता दूं कि अगर आपको जो भी फ्री कंटेंट है जो अवेलेबल लेना है तो आपके लिए कोड मांगेगा, that is called PAWAN10, you have to use this code only, right. चलिए आज ये फटाफट आ जाते हैं। सिक्स मंथ्स टू गो और आप देखेंगे एक कंप्लीट बैच, एक कंप्लीट बैच आपके पवन सर के द्वारा लाया जा रहा है। सिमिल्टेनियसली कई और बैचेस भी हैं। आप देखेंगे this batch is going to be on the twenty eighth of December. twenty eight December से बैच शुरू हो रहा है with the best of the teachers of India. ये आप देख पा रहे होंगे आपके पवन सर, ये मृणाल सर, ये आप सुनील सिंह सर, आप सभी को देख पा रहे होंगे, they all the best teachers. Simultaneously यहाँ दूसरा बैच भी चल रहा होगा जिसमें मधुकर कोटवे सर हैं और I mean दीपांशु सर हैं और मृणाल पटेल सर हैं। So you can get access of everything in this batch. So पूरा का पूरा प्रीलिम्स सिलेबस कवर हो जाएगा, top educators, prelims test series with analysis, ठीक है ना। पीडीएफ आपको मिलने वाला है, डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं, इंटरव्यू प्रिपरेशंस भी आपकी होने वाली है, यानी कि मतलब शुरू से लेकर आखिरी तक आपको चलना है। ये सिक्स मंथ्स का प्रोग्राम नहीं है कि सिक्स मंथ्स में बैच खत्म हो जाएगा। ये जो है आपका सिक्स मंथ्स ये कोर्स चलेगा, इसके जस्ट बाद आपका शुरू हो जाएगा मेंस का, मेंस खत्म होगा, जस्ट शुरू हो जाएगा इंटरव्यू का। So it's a first first thing in a series, ठीक है ना। तो जीएस हम लोगों को सिक्स मंथ्स में खत्म करना है क्योंकि एग्जामिनेशन ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून को है। So you should not forget to join this batch twenty eight December, right sirs and ma'ams. So it is an opportunity for those people जो कि चाहते हैं दो हज़ार इक्कीस के एग्जामिनेशन को अपना मटेरियलाइज करना, राइट सर्स। और आपको बता दूं कि आइकॉनिक का Subscription बढ़ने वाला है। अगर आप में से कोई भी आइकॉनिक लेना चाहता है तो आइकॉनिक का Subscription बढ़ने वाला है, is going to be hike soon. So इससे पहले कि हाइक हो जाए आपको ये लेना चाहिए, ठीक है ना। सो आपको करना कैसे है ये आपको बता दूं कि Unacademy का Subscription लेने के लिए या आप get CSE GS subscription and unlock more India के best educated daily interactive live classes, structure and PDF के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर गेट Subscription के लिए जाना होगा। गेट Subscription जाएंगे तो आपके पास पूरा का पूरा प्लान खुल करके आएगा, ठीक है ना। पूरा का पूरा प्लान खुल करके आएगा, तीन साल, दो साल, एक साल, सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, छह महीने का ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है ना। यहाँ आप रेफरल कोड डालेंगे PAWAN10 का, आपको डालना क्या है, PAWAN10 का कोड आपको डालना है, राइट। अगर आप जाते हैं प्लस के अलावा भी यहाँ पर में, तो आप देखेंगे जैसे आपने यहाँ PAWAN10 का कोड डाल दिया जो रिक्वायर्ड है, तो आपके पास ये देखिएगा कि फीस आपकी डिस्काउंटेड हो जाती है, फीस आपकी डिस्काउंट हो जाएगी, ठीक है ना। So you will get ten percent off discount, right. So apply this code PAWAN10। अगर आप में से कोई भी इस बैच को ज्वाइन करना चाहता है, that is the wonderful batch by exceptional teachers, ठीक है ना, you can join it, right. Sirs and ma'ams, PAWAN10 का कोड यूज करें। अट्ठाईस दिसंबर से क्लास शुरू हो रही है, don't forget to join this batch. This is your Telegram group मुझसे जुड़ने के लिए, and this is called my code PAWAN10, right. तो चलिए आज फटाफट आ जाइए, अब हम लोग अपने क्लास को शुरू करते हैं, विधिवत अपनी क्लास को शुरू करना शुरू कर देते हैं। चलिए, so cabinet gives no nod to merger of four film media units with NFDC through rationalization of infrastructure, manpower and other resources. एक तो ये टॉपिक हमें डिस्कस करना है। दूसरा क्या है कि in a very rare conjunction Jupiter यानी कि बृहस्पति, सैटर्न यानी शनि केम वेरी क्लोज। अभी हाल हाल में आपने देखा है एक सेलेस्टियल फेनोमेनन हुआ है, एक बहुत ही रेयर फेनोमेनन है, बहुत ही रेयर होता है, बहुत कम होता है, ये घटना होती है, आपको देखने को मिलती है। In a very rare rare phenomenon है जिसमें आप देखेंगे एक कंजंक्शन मिला है जुपिटर का और सैटर्न का, जो कि काफी लंबे अंतराल पे होता है। दूसरा, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में government grants additional borrowing permissions, ठीक है। उसका ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स के बारे में बात करेंगे, इट इज अ बर्ड जो कि हमारे लिए न्यूज में है, एनवायरमेंट का टॉपिक है, इसको भी हम लोग कवर कर रहे हैं, ठीक है। फिर F A eighteen super hornet fighter jets है, ये भी हमारे इंपॉर्टेंट है। अब्दुल रहीम खान खाना, ये भी हमारे न्यूज में रहा हुआ है। उस्ताद देबो, ये भी हमारे बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज में है, एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी, इनके बारे में भी चर्चा करेंगे। एंड देन है लास्ट में UN population award for 2020। So these are the topics that we are going to cover right now sir, ठीक है ना। सो आज cabinet gives nod to merger of four film media units. अब ये जो कौन कौन से फोर फिल्म मीडिया यूनिट्स हैं और इसके क्या मायने हैं इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। किसके साथ इसका मर्जर हुआ है, तो एनएफडी के साथ है, through rationalisation of infrastructure, man power and other resources. अब देखिएगा फिल्म मीडिया इकाइयों का एनएफडीसी के साथ विलय करने की अनुमति देता है, ठीक है। आइए देखते हैं क्या। सो कैबिनेट ने अप्रूव दिया है, कैबिनेट ने अप्रूवल दिया है merger of film division, directorate of film festival, national film archives of India and children's film society India with national film development corporation. यानी कि ये चार आपके पास अलग अलग यूनिट थे ना सर। <clears throat> ये जो आपके पास फिल्म डिवीजन है भारत का फिल्म डिवीजन एक, दूसरा है डायरेक्टोरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल, तीसरा है आपके पास national film archives of India and चौथा है चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी इंडिया। इन सभी का मर्जर हो रहा है नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के साथ, that is called NFDC, NFDC, ठीक है ना। ये बहुत ही कैलकुलेटेड मर्जर है, जितने सारे के सारे आपके जो मैन पावर है उनका मर्जर हो जाएगा, जो भी रिसोर्सेस आपके पास है, संसाधन उपलब्ध है, इन सभी का यहाँ पर मर्जर होने वाला है, राइट। सो ये सारी चीजें आपके यहाँ पर मर्ज कर जाएंगी, ठीक है। इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव जिसकी वजह से क्या हो कि आप बेहतर तरीके से जो आपकी फिल्म मीडिया इंडस्ट्री है वो क्या है बेहतर तरीके से ये काम कर पाए, right. So this is the objective. तो ये याद रखना है कि कौन कौन सा हुआ है, फिल्म डिवीजन है, डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल्स है, national film archives of India है और children's film society of India है with national film development corporation NFD के साथ इसका मर्जर किया गया है, ठीक है सर। चलिए अब देखते हैं सिग्निफिकेंस क्या है, इसका मायने क्या है। अगर हम किसी चीज को मर्ज करते हैं तो जाहिर सी बात है उसका एक उद्देश्य होता है, क्या है, ऑब्जेक्टिव है, उसका महत्व क्या है, सिग्निफिकेंस है। क्योंकि आप जानते हैं कि यूपीएससी के एग्जामिनेशन में एप्लीकेशन पे बेस्ड सवाल आपके एग्जामिनेशन ज्यादा पूछे जाते हैं, यानी कि एप्लीकेशन क्या है। तो जब तक इसके महत्व को हम नहीं समझेंगे तब तक इसके एप्लीकेशन के पार्ट को हम लोग नहीं कर पाएंगे। तो सिग्निफिकेंस को समझने की कोशिश करते हैं कि व्हाट इज द सिग्निफिकेंस, महत्व क्या है, तभी इसके एप्लीकेशन के एस्पेक्ट पे हम लोग चर्चा कर पाएंगे। तो देखिए जो आ, आपका इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर है, मिनिस्टर है साहब हैं प्रकाश जावड़ेकर साहब, merger of film media units, जो चार यूनिट्स हैं under one corporation will lead to convergence of activities and resources and better coordination. अब देखिए एक ही काम को करने के लिए अगर चार संस्थाएं हैं, ठीक है ना, अगर एक ही कोई काम करना है और इसके लिए चार संस्थाएं बनी हुई हैं, ठीक है ना, चार संस्था वन, इंस्टीट्यूट वन, इंस्टीट्यूशन टू, अगर ये बना हुआ है तो इसमें क्या होता है ना कि अगर आप देखेंगे कि चार संस्थाएं हैं अगर एक ही काम को कर रही हैं, ठीक है, तो इससे होगा क्या कि कभी भी आपके पास जो काम में एफिशिएंसी नहीं आएगी, एफिशिएंसी नहीं होगा, ठीक है। दूसरा क्या है कि आप देखेंगे जो भी संसाधन है वो संसाधन भी बटे हुए हैं, ठीक है ना, संसाधन का भी भरपूर भर, भरपूर उपयोग नहीं हो पाएगा। और तीसरा क्या होगा, स्मूथ फंक्शनिंग नहीं हो पाएगी, कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाएगा। इसलिए अभी इन्होंने जो जो आपके पास इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर साहब, उन्होंने कहा है कि मर्जर इज क्वाइट सिग्निफिकेंट, बहुत ही लॉजिकल है, क्योंकि जितने भी संस्थान, ये चारों को चारों संस्थान है, चाहे वो फिल्म डिवीजन हो या जो कुछ भी हो, ठीक है ना, चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी हो, इन सभी को मर्ज कर दिया जाए इनके मैन पावर के साथ, इनके संसाधन के साथ, ताकि क्या हो सके इनके बीच में बेटर कोऑर्डिनेशन हो सके, इनका जो आ, काम करने का जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज कर पाए। ये इनका ऑब्जेक्टिव था, ताकि इनके कोऑर्डिनेशन और संसाधन इन सबों का भरपूर उपयोग हो पाए और कोऑर्डिनेशन स्टैब्लिश हो पाए, ताकि यहाँ पर काम बेहतर तरीके से किया जा सके। सो कन्वर्जेंस, of activities and resources and better coordination, coordination, right sir and ma'ams. चलिए आ जाइए, इतनी बात हो गई। नेक्स्ट आ जाइए, हाईलाइट्स ऑफ द मीटिंग क्या है, आइए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा कर लेते हैं। इसमें कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया कि appointment of a transaction, transaction adviser and legal adviser who will advise on the transfer of assets and employees, ठीक है। सो यहां पर क्या होगा, अपॉइंटमेंट ही होगा, एक ट्रांजैक्शन एडवाइजर होगा और लीगल एडवाइजर को नियुक्त किया जाएगा, क्योंकि मर्जर की बात है तो सारे इन संस्थाओं के अपने टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे, उनके पास जितने भी ट्रांसफर ऑफ असेट्स होगा, इन सभी के ऊपर एडवाइस देने के लिए एक ट्रांजैक्शन एडवाइजर और लीगल एडवाइजर को नियुक्त किया जाएगा। इसके लिए कैबिनेट ने अपनी अनुमति दे दी है, ठीक है ना, ताकि बेहतर तरीके से ये जो मर्जर का प्रोसेस शुरू हो रहा है वो आपका कंप्लीट हो पाए, वो आसानी से हो पाए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है, it has approved revision in guidelines for providing DTH services in India, ठीक है ना। सो अब रिवीजन इन गाइडलाइंस, अभी डीटीएच को ले डायरेक्ट टू होम जो आप जानते हैं सर्विस है आपके पास, तो इसमें कुछ गाइडलाइंस चाहिए, कुछ रिवीजन जो होना जरूरी है ताकि जो डीटीएच की सर्विस है इंडिया में वो बेहतर तरीके से और कंज्यूमर फ्रेंडली हो सके, कंज्यूमर फ्रेंडली हो सके। तो डीटीएच में कुछ क्या है कि अभी कुछ संशोधन की आवश्यकता है कि जो गाइडलाइंस दिए गए हैं इंडिया के अंतर्गत उसमें कुछ संशोधन होना, अमेंडमेंट होना है ताकि रेवेन्यू ज्यादा जनरेट कर सके और ये कंज्यूमर फ्रेंडली भी हो सके, ज्यादा से ज्यादा हो सके, ज्यादा से ज्यादा हो सके। इसलिए कैबिनेट ने इस बात के लिए भी अनुमति दे दी है कि जो डीटीएच को लेकर के डायरेक्ट टू होम सर्विसेज आती हैं उसके कुछ गाइडलाइंस है, उसमें कुछ चेंजेस करने की आवश्यकता है, ठीक है ना, ताकि ये बेटर तरीके से ये काम कर पाए। राइट सर एंड मैम्स। चलिए आज ये नेक्स्ट आइए, guidelines have been amended to allow 100% FDI, 100% FDI को इसने अलाउ किया है, ठीक है ना, in DTH services. Guidelines have been amended to allow 100% FDI in DTH service. अब ये भी याद रखना है कि गाइडलाइन ने एक चीज ये भी कहा है कि अब ये जो आपका डीटीएच का सर्विस है इसमें 100% एफडीआई इन डीटीएच सर्विस को अलाउ कर दो। तो ये आपके लिए पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि ये कभी भी आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि डीटीएच के जो सर्विस है उसमें एफडीआई की लिमिट क्या है, what is the limit of FDI in that. तो ये अब 100% हो गया, इसके लिए कैबिनेट ने अपनी अप्रूवल दे दी है, अपनी अनुमति दे दी है। So that is again very important for you people. तो इसको आप लोग प्लीज और प्लीज याद जरूर रखिएगा सर एंड मैम, ठीक है। चलिए, ये आपने हिंदी में भी देख लिया, ये सारे के सारे ये आप देख पा रहे होंगे, और ये आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों का पीडीएफ आपको मिल ही जाता है, जो मैंने टेलीग्राम ग्रुप दे रखा है आप लोगों को, Polity गुरु का, जो कि ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है, वहां आपको सारे के सारे पीडीएफ इसके इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिल जाती है। मुझे एक भाषा को लेकर के चलना पड़ेगा ताकि आप चीजों को समझ पाए। अब देखिए, <clears throat> अभी तक एक चीज और भी था कि जब डीटीएच सर्विस है, डायरेक्ट टू होम सर्विस अगर प्रोवाइड कर रहे हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि क्या दिखाया जा रहा है, क्या किया जा रहा है। तो कुछ कंपनियों को डीटीएच सर्विस प्रोवाइड करने की का लाइसेंस दिया जाता है। तो अभी तक जो है, जो अभी जो इसमें अमेंडमेंट सजेस्ट किया गया है, एक अमेंडमेंट तो हो गया कि डीटीएच में आपको 100% एफडीआई दे देना है। दूसरा एक अमेंडमेंट और भी किया जा रहा है कि जो पहले लाइसेंस दिया जा रहा था वो 10 साल के लिए दिया जा रहा था, यानी कि अभी तक का ये प्रावधान था कि डीटीएच सर्विस में अगर किसी कंपनी को लाइसेंस दिया जा रहा है that will be only for 10%, वो 10 वर्षों के लिए होगा, ठीक है।
तो अब ये कहा गया कि हमेशा 10-10 साल पे जो लाइसेंस आप रिन्यू करते हैं उसे बेटर थोड़ा लंबा समय के लिए कर दें, ताकि आप कोई भी पूरा सेटअप अगर लगाते हैं, कोई भी डीटीएच सर्विस प्रोवाइड करेगा तो पूरा सेटअप करना पड़ता है। आप जानते होंगे क्योंकि प्रसारण कैसे होगा, ये सारी चीजें आप समझ रहे हैं, सर्विस कैसे प्रोवाइड किया जाएगा, तो इंफ्रास्ट्रक्चर को सेट करने में काफी टाइम लगता है और काफी इन्वेस्टमेंट भी होता है। मान लीजिए कल के डेट में आपने लाइसेंस कैंसिल कर दिया तो जिस बेचारे ने किया तो उसका तो बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। तो कहा गया कि भाई डीटीएच सर्विस के लिए जो प्रोवाइडर्स हैं, डीटीएच सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, इसके लिए आप क्या करें, जो लाइसेंस का जो टेन्योर है ना वो थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। तो यानी कि अब 10 साल से 20 साल का प्रावधान कर दिया है। ये चेंजेस याद रखिएगा, यूपीएससी सारे के सारे ये पॉइंट्स पूछ लेता है कि जो चेंजेस अभी हुए हैं डीटीएच सर्विस को लेकर के उसमें क्या क्या चीजें हुई। एक तो हो गया 100% एफडीआई कर दिया गया, यानी कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को 100% कर दिया गया, और दूसरा जो डीटीएच सेवा प्रदान करने वाली जितनी भी संस्थाएं हैं, जो कंपनियां हैं, उसके लिए लाइसेंस को 10 साल से बढ़ाकर 20 साल करने का प्रावधान कर दिया है। ये दूसरा बदलाव हो गया, ठीक है ना, ये दूसरा बदलाव है, ठीक है। चलिए, सो इसको भी आपने देखा कि ये कितना हो गया, ये सर ये आपके पास 20 इयर्स के लिए हो गया, 20 इयर्स, ठीक है ना। एक तो हो गया 100% एफडीआई और दूसरा हो गया 20 इयर्स के लिए लाइसेंस इशू किया, DTH licence will be of 20 years. तीसरा क्या है इसके अंदर कि DTH operators will be permitted to operate to a maximum of 5% of total channel carrying capacity as permitted platform channels, ठीक है ना। अब डीटीएच ऑपरेटर जितने भी हैं उनको ये आजादी दी गई, इसी बात की केवल आजादी है कि ऑपरेट करेंगे maximum 5% of its total channel carrying capacity, जितनी इसकी चैनल की कैरिंग कैपेसिटी होगा उसका केवल और केवल 5% ही वो ऑपरेट करेंगे, ओनली 5%, ठीक है ना, करेंगे कैपेसिटी परमिटेड प्लेटफॉर्म चैनल्स, ठीक है। तो ये तीसरी बात थी जो आपको ध्यान में रखना है। तो दो तीन चीजें हो गई जो आपको याद रखना है सर। पहला तो हो गया कि 100% एफडीआई, 100% एफडीआई इज इंपॉर्टेंट, this one thing. दूसरा आपके पास हो गया कि लाइसेंस जो है अवधि 20 साल के लिए, और जो ऑपरेटर है डीटीएच ऑपरेटर जो उसके चैनल की कैरिंग कैपेसिटी है उसका मैक्सिमम 5% ही वो ऑपरेट कर सकता है, ठीक है ना। ये इतना इनको परमिट किया गया, that is the three third thing, ठीक है सर एंड मैम्स। चलिए आ जाइए सर। सो ये था पहला न्यूज। दूसरा न्यूज आ जाइए, देखते हैं क्या है। <clears throat> ये आप देख पा रहे होंगे, in a very conjunction Jupiter और जो आपके पास सैटर्न है came very close, very close, ठीक है, ये बहुत ही क्लोज आते हैं। ये आपको एक इमेज दिख रहा होगा जो कि आप जो ऑर्बिटल पाथ है किसका है, ये आपके अर्थ का है। ये नॉर्थ पोल साउथ पोल दिख रहा होगा, इसका डिफरेंट पोजीशन दिखाई दे रहा होगा। Spring in northern hemisphere, autumn in northern hemisphere, ठीक है ना, ये सदर्न पोल पे summer in northern hemisphere and winter in the northern hemisphere, ठीक है, ये इसका आपको दिख रहा है, दिस इज द सन, ठीक है। अब ये देखिए एक सेलेस्टियल घटना है। अभी हाल में दुनिया ने 21 जून को क्या हुआ है कि दुनिया ने एक रेयरेस्ट सेलेस्टियल यानी कि एक इवेंट देखा है कल, रेयरेस्ट सेलेस्टियल इवेंट यस्टरडे, ठीक है, जिसमें जुपिटर और सैटर्न जो अपने पाथ पे बहुत ही क्लोज आए, दे केम वेरी क्लोज, क्योंकि आप जानते हैं कि ऑर्बिटल पाथ है और एक दूसरे के सारे ओर चक्कर लगाते रहते हैं। तो ये क्या है कि अपना ये चक्कर लगाते हुए इनका जो मूवमेंट है, जो स्पीड है, आप देखेंगे इनके पाथ की वजह से जो जुपिटर और सैटर्न बहुत ही क्लोज आए थे। ये एक रेयरेस्ट घटना है, ठीक है ना, खगोलीय घटना है जो आपको 21 तारीख को दिखाया, मतलब कि अभी हाल में ये घटना हुई है, Jupiter and Saturn came very close to each other, ठीक है।
अब conjunction, if two celestial bodies, यानी कि दो अगर जो आपके पास ग्रहीय जो संस्था जो बॉडीज हैं, निकाय हैं, विजुअली आप क्या करेंगे, आप close to each other from the earth, it is called conjunction. So conjunction का मतलब क्या हो गया कि पृथ्वी के नजदीक अगर दो कम से कम टू सेलेस्टियल बॉडीज ये क्या होते हैं विजुअली अपीयर होते हैं क्लोज करके, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है कि पृथ्वी के बिल्कुल करीब अगर आ रहे हैं, पृथ्वी के करीब आ रहे हैं, तो इसको हम लोग घटना को बोलते हैं कंजंक्शन, ठीक है ना। तो ये घटना अभी हुई है, हाल में हुई है, ठीक है ना, जिसमें कि जो जुपिटर और सैटर्न है वो पृथ्वी के बिल्कुल क्लोज आ गए हैं और ये विजिबल है, ठीक है ना। यानी कि एक ही टेलीस्कोप से आप क्या कर सकते हैं, इन दोनों को देख सकते हैं। जनरली आप क्या करें, अगर टेलीस्कोप देखने की अगर आपकी आदत हो, दूरबीन जिसको हम लोग बोलते हैं, अगर देखेंगे तो खगोलीय जितने भी जो बॉडीज हैं उनको देखने के लिए आपको क्या करना, दूरबीन लगाना पड़ता है, ठीक है। आपने देखा तो आपको जनरली क्या करता है, मतलब जूम करना पड़ता है और अलग जगहों पे देखना पड़ता है। लेकिन अभी आप क्या करेंगे, एक ही टेलीस्कोप से आप ये तीनों को देख सकते हैं, पृथ्वी को भी, जुपिटर को भी एंड सैटर्न को भी, यानी they are in the conjunction, they are in the conjunction. तो ये घटना हुई है। ये एस्ट्रोनॉमर्स का use the term great conjunction to describe meeting of the two biggest worlds in the solar system, Jupiter and Saturn, ठीक है ना। सो, दो आप देखेंगे जो सेलेस्टियल वर्ल्ड्स हैं इन सोलर सिस्टम के, जुपिटर और सैटर्न, वो क्या भी एक दूसरे के काफी क्लोज आए, ग्रेट कंजंक्शन था ये। It happens every 20 years, ये जो अर्लियर रेयर कंजंक्शन होता है ये 20 साल में हुआ करता है, ठीक है ना। So it happens about every 20 years, यानी कि प्रत्येक 20 साल में होता है। अब देखेंगे अर्लियर जो रेयर कंजंक्शन हुआ कब कब हिस्ट्री में हुआ है, कब कब पीछे कब हुआ ये सर। तो जुपिटर और जो सैटर्न है सर ना, ये केम क्लोज क्लोज कंजंक्शन में 1961 में, 1682 में, 1982, दिस इज 1982, ठीक है, 1982, ठीक है, 1983, ठीक है। सो 1962 और 1982 में हुआ, and Jupiter and Saturn too close to the sun then. In आप देखेंगे आपके पास 1623 on the 16 July it was 3 times closer than the Monday's event. The next such close conjunction will take place in 2080 with about 0.1 degree apart, ठीक है। सो अब जो अगली बार ये कंजंक्शन होने वाला है, नेक्स्ट सच क्लोज कंजंक्शन होगा, will take place in 2080 with about 0.1 degree apart, यानी कि अब इनमें जो दूरी होगी वो कितना 0.1 डिग्री की होगी। अब एक ही थोड़ा सा जानते हैं फैक्ट्स अबाउट जुपिटर। तो जो जुपिटर है हमारे यहाँ ना, ये अपने line in the line from the sun, ये फिफ्थ पे स्टैंड करता है, फिफ्थ है, ठीक है। सो ये आप देखेंगे Jupiter is the fifth in the line from the sun, यानी कि अर्थ से अगर सन को देखें तो इसकी जो दूरी है वो क्या है, ये फिफ्थ है। It is the largest planet in the solar system, more than twice as massive as all the other planets. तो एक बार देखेंगे दूरी के हिसाब से ये देखेंगे तो पहली बात क्या है, ठीक है, सभी लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है, चलिए। So Jupiter is the fifth in line from the sun. So it is the largest planet in the solar system, more than twice as massive as all the other planets combined, ठीक है। So it is the largest planet हो गया in the solar system, more than twice as massive as all the other planets combined, ठीक है।
Jupiter rotates once about every 10 hours. Jupiter rotates every 10 hours, ठीक है, but takes about 12 earth years to complete one orbit of the sun, ठीक है ना। सो ये क्या करता है, सन के चारों चक्कर लगाने में 12 अर्थ ईयर्स लेता है और अपने अक्ष पे घूमने में 10 घंटे में घूम जाता है, ठीक है। So Jupiter has more than 75 moons, और जुपिटर के पास जैसे कि पृथ्वी के अपना एकमात्र मून है, एक ओनली वन मून है, ठीक है। उसी तरीके से जुपिटर के पास क्या है अपने पास, उनके पास क्या है, वो कितना है, वो आपके पास 75 मून्स हैं, 75 मून्स हैं, ठीक है सर। चलिए आ जाइए, done sir and ma'ams, okay next आ जाइए। So Jupiter has more than 75 moons, ठीक है सर, ये हो गया सारे लोगों के पास। नेक्स्ट आ जाइए, फैक्ट्स अबाउट सैटर्न। सैटर्न के बारे में हम लोग बात करें, सैटर्न के बारे में, सैटर्न जो है is the sixth planet from the sun. Saturn is the sixth planet from the sun, ठीक है, ये सन से है और second largest in the solar system है, यानी कि Jupiter is the largest and second largest is sun, ये हमारे पास है, ये याद रखिएगा, ठीक है ना। एक आपको मैं अभी नेमोनिक्स बता देता हूं, जे सन पी, ये याद रखने का तरीका हो जाएगा, जे सन, इतना याद रखिए, चार का कम से कम याद रख लीजिए कि आपके पास जो है Jupiter, then Saturn, then Uranus, then Neptune, ठीक है ना, ये सन से, ठीक है ना, ये सन है, दिस इज योर सन। तो आपने देखा सबसे भारी ग्रह कौन सा था, that was Jupiter, then is Saturn, ठीक है ना, जे सन पी, ठीक है ना, तो ये हो गया। और उसके बाद देखिए नजदीकी में देखेंगे तो आप जानते हैं सन से नजदीक सबसे ज्यादा मरकरी, फिर वीनस, ठीक है ना, एम वेम, एम वेम, ये होता है, ये आपका सन से नजदीकी, ये नियरनेस है, क्लोज है, ये सन से क्या है, क्लोज, एंड ये है कि शेप के हिसाब से, ठीक है, सो क्लोज है, M Vem, that is called Mars, Venus, Earth and then Mercury, sorry Mars कहते हैं, Mercury, Mercury, Venus, Earth and Mars, ठीक है। So Saturn takes about 10.7 hours to rotate on its axis once a Saturn day and 29 Earth years to orbit the sun. जो शनि है वो लगभग 10 से 10.7 घंटा ले लेता है अपने एक्सिस पे रोटेट होने में, क्योंकि आप जानते हैं दो तरीके का मूवमेंट होता है, एक होता है अपने एक्सिस के ऊपर में मूवमेंट होता है, तो जो सैटर्न है वो 10 घंटा 10.7 घंटे में क्या करता है, अपने ऑर्बिट पे, अपने एक्सिस पे मूव कर जाता है। और दूसरा है कि अगर हम लोग बात करें कि अपने जो अर्थ, ये जो सन का जो आपका ये आ, चक्कर लगाते हैं 29 earth years to orbit the sun, sun के चारों चक्कर लगाने में इसको 29 अर्थ ईयर्स लगते हैं, ठीक है। सैटर्न हैज 53 नोन मून्स, और देखा था आपने कि जुपिटर के पास कितने 75 मून्स थे, सैटर्न के पास 53 नोन मून्स हैं, जो कि ये आपको एस्ट्रोलॉजी में बताया गया। सैटर्न, सैटर्न के पास कितने हैं, <clears throat> 53 नोन मून्स हैं, with an additional 29 moons awaiting confirmation of their discovery. There is total of 82 moons. उसके बाद डिस्कवरी चल रही है जिसमें ये पता लगने वाला है कि सैटर्न के पास अपने 23 और 29 और मून्स हैं, हो सकते हैं, लेकिन अभी तक इसको कंफर्म नहीं किया गया है साइंटिस्ट के द्वारा, जो है वो अभी तक कंफर्म नहीं किया गया। कंफर्म कितने हैं, 53 है सैटर्न के पास एंड 29 हो सकते हैं एडिशनल, तो इट ऑल टुगेदर 82 मून्स हो गए किसके पास, सैटर्न के पास, ठीक है ना।
और जो सैटर्न का सबसे बड़ा जो जाइंट मून है वो है कौन आपका? टाइटन, ठीक है ना, टाइटन मून है। It has, Saturn has the giant moon that is called Titan, ठीक है, सभी लोग समझ पा रहे हैं। तो इसका जो सबसे बड़ा जो है, सबसे बड़ा जो मून है दैट इज कॉल्ड टाइटन। तो इतनी बातों को सर याद रखेंगे। ये आपने देख लिया यहां पर मैं, Jupiter is the fifth in the row, ठीक है ना, ठीक है ना, फिफ्थ इन द रो मतलब समझ पा रहे हैं ये दूरी से। यहां पर फिर आपके पास जुपिटर है, ये फिफ्थ में, ये भी मैं आपको लिख दूं पहले ताकि आप ये याद ही कर लें, ठीक है। ये M वेम that is called Mercury, Venus, Earth, Mars and Jupiter, ये पांच आप याद कर लें। ये सन से बढ़ते हुए दूरी के क्रम में है, ठीक है ना। ये सन से सबसे नजदीक मरकरी हो गया, देन वीनस हो गया, देन अर्थ हो गया, देन आपके पास मार्स हो गया, देन जुपिटर हो गया, ठीक है ना। और आप देखेंगे साइज के अकॉर्डिंग क्या होता है कि सूर्य से सबसे नजदीक, सबसे भारी ग्रह कौन है? जुपिटर, देन है सैटर्न, देन है नेपच्यून, यूरेनस, देन है नेपच्यून, ठीक है। तो आप इसको भी याद रखेंगे। दूसरी बात क्या है कि जो सैटर्न है ये six planet from the sun है, यानी कि इसके बाद आपके पास कौन सा आता है, वो आएगा सन, ठीक है। ये देख लिया आपने six planet, it is the second largest planet in the solar system. और इसके पास आपके पास क्या हो गया, सैटर्न के पास 10.7 किलोमीटर लगता है, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो यहां पर आपके पास सैटर्न हो गया फिफ्थ वन। चलिए आगे नेक्स्ट आ जाइए। अब आइए हम लोग बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट और भी है, ease of doing business, government grants additional borrowing permission, ठीक है ना। कुछ राज्य हैं जिन्होंने अपना एज ऑफ डूइंग बिजनेस में काफी अच्छा प्रदर्शन किया, उम्दा प्रदर्शन किया है एज ऑफ डूइंग बिजनेस में, ठीक है ना। कुछ राज्य हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। जिन राज्यों ने एज ऑफ डूइंग बिजनेस में अच्छा परफॉर्मेंस किया है उनके पास इकोनॉमी में एक है कि एडिशनल बोरोइंग के लिए उनको परमिशन दिया गया है, यानी कि अतिरिक्त बोरोइंग यानी कि उधारी ले सकते हैं, because they are doing ease of business, ठीक है ना, एज ऑफ डूइंग बिजनेस यानी कि इनके बिजनेस करने के लिए जिसमें उन्होंने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है, यानी कि काफी शिद्दत से काम करी है, तो उनको एडिशनल उनको लोन, ये क्या कहते हैं, परमिशन दिया जा रहा है कि बोरोइंग्स कर सकें ताकि और भी ज्यादा वो जो बिजनेस है, जो ट्रेड है, एंटरप्रेन्योरशिप है, उसको वो बढ़ावा दे सके, ठीक है ना। देखते हैं वो कौन कौन से राज्य हैं, वो हमारे लिए एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट भी हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए। So ease of doing business, government grants additional borrowing permissions, कौन कौन से राज्य हैं आइए इसको देखते हैं। ये है पांच राज्य, फाइव स्टेट्स, फाइव स्टेट्स हैं कंप्लीट द स्टिपुलेटेड रिफॉर्म्स, जो कि कहा गया था एज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए, जो सुधार करने की आवश्यकता थी, ये पांच राज्य हैं जिन्होंने इसको कंप्लीट कर लिया, पूरा कर लिया, ठीक है ना, एज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए, एज ऑफ डूइंग बिजनेस। अब जब इनको है तो इनको गवर्नमेंट ग्रांट करेगा एडिशनल बोरोइंग के लिए, परमिशन के लिए कि हाँ भाई आप अतिरिक्त ऋण ले सकते हैं अपने यहाँ बिजनेस के माहौल को और भी ज्यादा सुधारने के लिए, ठीक है ना। सो आप क्या कहते हैं, बिजनेस को और भी, जो बिजनेस का एटमॉस्फेयर है उसको और भी ज्यादा इंपीटस देने के लिए, तेजी देने के लिए, उसमें सुधार लाने के लिए you can get additional borrowings, you can get, इसके लिए इजाजत दे दी है सरकार ने, दे दिया है इसको, केंद्र सरकार ने दिया है।
अब ये जो है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस क्या है ये समझिए। दरअसल क्या है कि आप देखेंगे कि एक प्रकार से ईज ऑफ डूइंग जो बिजनेस है ये इंडिकेटर है, जो भी स्टेट लेके आ रहे हैं इंडिकेटर है कि आपके स्टेट में बिजनेस क्लाइमेट कैसा है, बिजनेस करने का क्लाइमेट कैसा है, यानी कि इन्वेस्टर्स अट्रैक्ट होंगे। अगर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के पैरामीटर्स में इंडिकेटर में अगर अच्छा प्रदर्शन करेंगे तो जाहिर सी बात है ये जो इन्वेस्टर्स होंगे उनको अट्रैक्ट करेगा, वो यहाँ आएंगे, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे, इससे कई चीजें होंगी। इन्वेस्टमेंट करने से क्या होगा, अगर एफडीआई अगर आता है तो हमारा फॉरेक्स भी रिजर्व भी इंप्रूव होता है। दूसरी बात क्या है कि यहाँ पर अगर जो है सो बिजनेस का एटमॉस्फेयर अगर डेवलप करता है, एफडीआई अगर आता है तो हम देखते क्या है कि यहाँ आने की वजह से यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़ जाएगी, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़ जाएगी, लाइवलीहुड आपके पास मिल जाएगा, यानी कि जीवन निर्वाह का तरीका मिल जाएगा। और तीसरा जो आपने देखा है कि हमेशा भारत सरकार की तरफ से जो प्रधानमंत्री जी हैं वो हमेशा बोलते हैं आत्मनिर्भर भारत, ठीक है। इससे क्या होगा कि जो भी एंटरप्रेन्योरशिप जो आपके पास प्राइवेट सेक्टर्स में है, जो सबको एम्प्लॉयमेंट दे रहा है, यानी कि जो एम्प्लॉयर है आप देखेंगे, उससे क्या होगा, आत्मनिर्भर भारत का जो लक्ष्य है उसको भी हम लोग प्राप्त करते चले जाएंगे, ठीक है ना। सो यहां आप देख पा रहे हैं क्योंकि इसका मेन एक ऑब्जेक्टिव है, सीधा फंडा यही है कि आप कहेंगे ये सर कैसे आत्मनिर्भर भारत का, तो मैं आपको बता दूं सरकार चाहती है क्या कि आप गवर्नमेंट जॉब से मैक्सिमम शिफ्ट करें प्राइवेट की तरफ, या खुद के अपने स्किल को डेवलप करके अपना एंटरप्रेन्योरशिप करें। तो भाई जो आदमी कोई कंपनी लगा रहा है, जो भी कोई कर रहा है, कोई बिजनेस कर रहा है, तो वो भी तो क्या है, वो भी अपना स्किल डेवलप करके उसने कंपनी स्टैब्लिश करी है। तो वो बोलते हैं ना आप हमेशा कि जॉब मांगने वाला नहीं होना चाहिए, जॉब देने वाला होना चाहिए। देयर इज समवन, ठीक है, जो आपको जॉब दे रहा होगा, ठीक है। सो इस तरीके से देखेंगे आत्मनिर्भर भारत की तरफ भी हम लोग इस तरीके से बढ़ते हैं। So ease of doing business is an important indicator of the investment friendly business climate in the country, ठीक है ना। सो ये बिजनेस क्लाइमेट को क्या करेगा, ये इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली होगा। इसका मतलब जैसे ये इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली होगा तो आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट होगा, ठीक है। इन्वेस्टमेंट होगा तो आप जाहिर सी बात है आपके यहाँ विकास होगा, डेवलपमेंट होगा, ठीक है सर्स एंड मैम्स। चलिए, following states completed the stipulated reform in ease of doing business are, जो कुछ है following states completed the stipulated reforms in ease of doing business, ठीक है ना। उन्होंने क्या कंप्लीट किया है, कौन कौन सा है ये देख लेते हैं सर। आंध्र प्रदेश, ये याद रखना है सर पांचों स्टेट को, कौन कौन सा स्टेट ने अपना अच्छा प्रदर्शन किया है, पांच स्टेट हैं। पहला हो गया Andhra Pradesh, that is called AP. दूसरा है कर्नाटका, ये भी आपने देखा। चार है आपके साउथ से, ये याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों हैं, ठीक है ना। फिर बगल में ही है आपके पास तमिलनाडु और बगल में ही है आप देखेंगे कर्नाटका। तो ये चार स्टेट हो गए साउथ से, और एक है सेंट्रल इंडिया से, that is called Madhya Pradesh. अब ऐसे भी याद रखिए कि नॉर्थ इंडिया से कोई भी स्टेट नहीं है जिसने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के इंडिकेटर्स में अपना अच्छा प्रदर्शन किया है। तो चार राज्य आपको सीधे दिखाई दे रहे हैं, कहां से, वो आपको दिख रहे हैं साउथ से। तो एक तो हो गया आंध्र प्रदेश और इसका एक टूटा हुआ भाग दैट इज कॉल्ड तेलंगाना, वहीं पर तमिलनाडु और बगल में आपका कर्नाटका, ये आपने देख लिया, ठीक है ना। दोनों का दोनों नीचे देखेंगे तो थोड़ा सा आपको दिख जाएगा, एक साउथ ईस्ट में एक साउथ वेस्ट में दिख जाएगा कर्नाटका, और एक आपका जो है सो तमिलनाडु, और एक मात्र है central India that is called Madhya Pradesh. North India से कोई भी स्टेट नहीं है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट से कोई भी स्टेट नहीं है, ठीक है। So ease of doing business में ये पांच स्टेट हैं जो आपको याद रखना है।
This have been granted permission to mobilize additional financial uh, resources to tune सोलह हजार सात सौ अट्ठाईस crore rupees through open market borrowings. अब जो लोग भी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कर रहे हैं तो उनके पास क्या है, उनको ये राइट दिया गया है कि अपने यहाँ बिजनेस एटमॉस्फेयर को और भी ज्यादा बेहतर करने के लिए वो क्या कर सकें, ओपन मार्केट से बोरिंग ले सकते हैं। क्योंकि आप देखिए बोरिंग के लिए आप अनलिमिट नहीं, राइट नहीं दे सकते हैं स्टेट को। अगर ले लिया तो बाद में वो क्या होता है, फाइनेंशियल क्रंच की कंडीशन भी हो सकती है। अगर वो पैसा मैनेज नहीं हो पाया तो ये सरकार की जिम्मेदारी हो जाएगी, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की, की जिम्मेदारी होगी कि उस बोरिंग को पूरा करे, ठीक है। तो इसलिए सरकार क्या करती है, उसको परमिशन देती है कि हाँ भाई ठीक है, यू आर डूइंग ग्रेट, ये पैरामीटर्स हैं, ईज ऑफ डूइंग में आपने ये सारी चीजें अचीव कर ली, ये आपने कंप्लीट कर लिया, देन आप एडिशनल लोन के लिए जा सकते हैं, एडिशनल बोरोइंग के लिए जा सकते हैं ओपन मार्केट से, ठीक है ना। अब ओपन मार्केट से आपने ले लिया, इसका मतलब क्या है कि आप अपना विकास और भी करें। सो एक तरीके से देखते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट हमेशा या आरबीआई जो होता है एक तरीके गारंटर के रूप में दिखाई देती है, ठीक है ना। तो इसीलिए उसको परमिशन लेने की आवश्यकता होती है, हाँ भाई आप लेकर के आप ओपन मार्केट से आप जाकर बोरोइंग ले सकते हैं और अपने यहाँ इन्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो यही बोला गया, ये कंसेप्ट है आपका ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में कि आपको परमिशन दिया गया। They have granted permissions to mobilize additional financial resources to the tune of सोलह हजार sixteen thousand seven twenty eight crore rupee through open market borrowings. ये ओपन मार्केट बोरोइंग्स आपने इकोनॉमिक में ये टर्म्स पढ़ा होगा, open market borrowings, right sirs and ma'ams. चलिए आ जाइए, सिग्निफिकेंस क्या है, इसका महत्व क्या है। ईज इन डूइंग बिजनेस में अगर आपके पास फ्यूचर ग्रोथ करना है, स्टेट की इकोनॉमी को फ्यूचर ग्रोथ करवाना है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के जो पैरामीटर्स थे आपने उसको अचीव कर लिया, राइट। अब इससे होगा क्या कि आपने जो अचीव कर लिया तो जो आपका, जो आप देखेंगे कि जो स्टेट की इकोनॉमी है इसको फर्दर ग्रो करवाने के लिए, फर्दर ग्रोथ देने के लिए, स्टेट की इकोनॉमी को, किसी भी राज्य की इकोनॉमी को ग्रोथ देने के लिए, फ्यूचर ग्रोथ के लिए अब आपके लिए जरूरी है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में आपका क्या होना चाहिए कि आपका इंप्रूवमेंट होना चाहिए, will enable faster future growth of the economy, state economy. Government ने क्या किया था, मई में this year decided to link grant of additional borrowings permission to states which undertake reforms to facilitate ease of doing business. अब ये जो है कि अभी जो केंद्र सरकार है उसने क्या किया था, अभी इसी साल 2020 के मई महीने में स्टेट्स को इस बात की आजादी दे दी थी कि जो भी अगर चाहते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अंतर्गत तो वो चाहें तो मार्केट से अपना पैसा ले सकते हैं, ठीक है ना, आप ले लिए, लेकिन एक लिमिट लगा दिया, कैप लगा दिया कि अगर आपको अगर मार्केट से पैसा लेना है, ठीक है ना, तो आप इस लिमिट के अंदर पैसा लेंगे और अपने यहाँ जो बिजनेस एटमॉस्फेयर है उसको आप इंप्रूव करेंगे, ठीक है। तो इसी में आपने देखा क्या है कि जो चार पांच राज्य हैं वो बाहर निकल कर गए, साउथ से चार राज्य और एक आपका हो गया सेंट्रल इंडिया से, जिन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया। तो इनको बोला कि नहीं ठीक है, आपके यहाँ का एटमॉस्फेयर ज्यादा अच्छा है और अपने फ्यूचर इकोनॉमी ग्रोथ के लिए आप मार्केट से और भी ज्यादा लोन ले सकते हैं और अपना ग्रोथ कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपने दिया नहीं तो फिर तो भाई केंद्र की जिम्मेदारी हो जाएगी पैसा वापस करने की। समझ पा रहे हैं, बहुत सारी चीजें हैं, सेंट्रल स्टेट रिलेशन है, फाइनेंशियल रिलेशन है, और जानते हैं कि हमारे यहाँ यूनिटरी कंसेप्ट है, ठीक है ना, एकात्मकता के लक्षण आ जाते हैं, फाइनेंशियल इमरजेंसी का प्रोविजन भी इंडिया के अंदर है, तमाम चीजें। तो इसी बात को देख ध्यान में रखते हुए संवैधानिक जो प्रावधान है इसके अंतर्गत उनको कुछ ज्यादा दी जाती है कि इतने लिमिट में आप पैसा ले सकते हैं ताकि हमारे यहाँ फाइनेंशियल क्रंच या फाइनेंशियल क्राइसिस का कंडीशन ना आ पाए, राइट सर सर मैम। चलिए, so undertake reforms to facilitate ease of business doing. So this was held in May, इस बार डिसाइड किया गया था कि एडिशनल बोरोइंग परमिशन दिया गया था किसको, स्टेट्स को।
Link grant additional borrowings permission to states, जिसके लिए वो क्या करेंगे, अंडरटेक करेंगे reforms to facilitate ease of doing business, right sir. चलिए आ जाइए, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज है हमारे पास, ये है, आप देख पा रहे होंगे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स हैं, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, ये आप देखिए। Fire please to shine a light for great Indian bustards, ठीक है ना। अब आइए यहां पर कुछ चीजें हैं, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लें हम लोग। मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है, इन्होंने वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी के साथ मिलकर के एक यूनिक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जो फायरली, फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर हो for overhead power lines in areas where great Indian bustards population are found in wild. जंगलों में जहां से आप देखेंगे कि आपने देखा होगा कि कई बार कई जगहों से ओपन स्ट्रेच से जो हाई टेंशन वायर्स जाता है, हाई टेंशन वायर, आप ये इमेज भी देख पा रहे होंगे यहाँ पे, ये देखेंगे ये हाई टेंशन वायर्स हैं, ठीक है ना। अब ये हाई टेंशन वायर्स जा रहा है, ये सारा देख पा रहे होंगे आप लोग, ठीक है, ये जा रहा है। और यहीं पर आप देखेंगे हाई टेंशन वायर के पास आप देखेंगे ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स आपको दिखाई दे रहा है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स दिखाई दे रहा है, दिख रहा है ये आप लोग, ठीक है। अब ये जो आपके पास ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स, ये जो बर्ड है आपके पास, ये वन ऑफ द आपके पास आपके देखेंगे ये जो आपका क्रिटिकली थ्रेटेंड ये वाइल्ड, आ, जो है आपके पास क्रिटिकली थ्रेटेंड ये बर्ड है, ये इनफैक्ट ये, आ, स्पीसीज है क्रिटिकली थ्रेटेंड जिसको हम लोग बोलते हैं, आ, वो क्रिटिकली थ्रेटेंड है, ठीक है ना। सो क्रिटिकली थ्रेटेंड स्पीसीज है in India with fewer 150 birds left in the wild, ठीक है ना। अब जंगल में देखेंगे इनकी कुल संख्या जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स हैं इनकी संख्या हो गई 150, ठीक है। अगर ये यहां पर मैं इन सभी वायर वायर जो इनके पास है इसकी वजह से हाई वोल्टेज जो ट्रांसमिशन होता है ओवरहेड, अब इसकी वजह से ये जीआईबी जो थार रीजन में ये मिलते कहाँ, राजस्थान के थार में मिलते हैं, तो इनके ऊपर से जो वायर जाता है तो ये इनके लिए बड़ा ही खतरनाक है, जिनकी वजह से इनकी मौतें भी होती हैं। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स हैं जिनकी संख्या काफी कम हो गई है, ठीक है ना, 150 मात्र रह गई है, इन सभी को प्रोटेक्ट करने के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया है, ठीक है। मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं ये? चलिए, सो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स देखना कि फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर होना चाहिए। अब ऐसा होना चाहिए कि इन बर्ड्स को डाइवर्ट किया जा सके, डाइवर्ट किया जा सके, फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर होना चाहिए, ताकि ये जो इनके ऊपर से हाई टेंशन वायर थार के मरुस्थल में राजस्थान में जा रहा है, जिसकी वजह से इनका जो कैजुअलिटीज होती है वो रुका जा सके। For overhead power lines in area where great Indian bustards population are found in the wild. अब ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स के बारे में लोग बात करें कि जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स है, जैसे मैंने कहा था, one of the most critically threatened, one of the most critically threatened species in India है, जिसमें कि फ्यूअर देन 150 बर्ड्स रह गए हैं भारत में। 150 से भी इनकी संख्या कम हो गई है। कभी इनकी संख्या बहुत ज्यादा हुआ करती थी, अब इनकी संख्या काफी कम हो गई है। इट इज लिस्टेड इन जो आईयूसीएन का लिस्ट आप जानते होंगे, ये लिस्ट जानते हैं, आईयूसीएन का रेड लिस्ट है, इसमें जो उनको कैटेगरी दी गई है that is called critically endangered, CE category में आते हैं ये, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है ना। So there is 150 birds left in the wild, right sirs and ma'ams. चलिए आगे आ जाइए, तो ये भी हम लोगों ने देख लिया।
आज ये रिपोर्ट है 2019 का, अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट इसमें यह बताया गया है कि पॉइंट किया गया है कि जो पावर लाइंस है ना, specially high voltage transmission lines with multiple overhead wires are the most important current threat for GIBs in the Thar region. Thar आप जानते हैं मरुस्थल है, थार जो है राजस्थान के थार में आप जानते हैं ये। तो इनके ऊपर से जो ये हाई ट्रांसमिशन वायर जा रहा है, जो मैंने अभी आपको बताया था, इमेज के थ्रू भी दिखाया था ये, ठीक है ना। तो ये जो आपके पास है, जो this pointed out the power lines specially high voltage, high voltage जो आपके ट्रांसमिशन लाइंस हैं विथ मल्टीपल ओवरहेड वायर्स, ठीक है ना, कई इसके ऊपर वायर्स होते हैं, most important current threat of GIBs यानी कि great Indian bustards in the Thar region, ठीक है ना, इन द थार रीजन, यानी कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स आपके थार में पाए जाते हैं, ठीक है ना। और इनके ऊपर से जो ये आपके पास ट्रांसमिशन का जो लाइन जा रहा है, that is the most important threat, ठीक है, ये रिपोर्ट में बताया गया अकॉर्डिंग रिपोर्ट 2019। इसकी वजह से होता क्या है कि these are causing unsustainably high mortality in about 15% of their population. और इसकी वजह से ये जो ओवरलाइन हेड जो आपके पास जो ट्रांसमिशन हो रहा है हाई वोल्टेज का, इसकी वजह से इनका जो कैजुअलिटी है वो 15% ऑफ देयर पॉपुलेशन है, यानी कि जो है अनसस्टेनेबली हाई जो मोर्टेलिटी रेट है इनके बीच में वो 15% इस करंट के वायर की वजह से होता है, यानी कि टोटल इनके जो डेथ्स होती हैं इसमें 15% इन हाई जो ये वायर जाता है इनकी वजह से ये होता है, राइट सर एंड मैम्स। चलिए ये आपने देख लिया। अब इसीलिए कहा गया कि फायर फ्लाई इंस्टॉलेशन होना चाहिए, कि इंस्टॉल किया जाना चाहिए जो कि इनको डाइवर्ट करे, कि यानी कि जो हाई जो टेंशन वायर इनके ऊपर से जा रहा है इनसे इनको डाइवर्ट किया जा सके, यानी कि जहां पे ये हैं उनके इलाके में अगर हाई टेंशन वायर अगर मूव कर रहा है, ठीक है, तो इसमें क्या कर सकते हैं, इनको इस तक यहां तक जाने ना दिया जाए, इनको डाइवर्ट किया जाए। तो इसके लिए इंस्टॉल करना है फायरफ्लाई। फायरफ्लाई उड़ता हुआ कोई आग जैसा कुछ देखेगा जिसे ये डरेंगे और उस तरफ वो जाएंगे नहीं, ठीक है ना। तो ये इंस्टॉलेशन करने की बात हो रही है, that is called fireflies, because they look like fireflies from the distance shining on power lines in the night, ठीक है ना। अब ये क्या होगा, ये जो लाइन है जिसमें मूव करेगा ना फायरफ्लाइज, जो ये लाइन ट्रांसमिशन जा रहा है रात रात में, तो ये दूर से ये क्या दिखेगा, ये आग जैसा जल रहा वैसा दिखाएगा, shining on power lines in the night. तो इससे क्या होगा, जो firefly bird diversion a flap installed on the power lines, ठीक है, they work as reflector for the bird species like the GIB, ये उनके लिए रिफ्लेक्टर का काम करेगा, ये उधर जाएंगे नहीं। तो ये इनका ऑब्जेक्टिव है जीआईबी को लेकर के, ठीक है सर एंड मैम्स। चलिए आ जाइए नेक्स्ट आ जाइए। Birds can spot them from a distance of about 50 meters and change their path of flight, avoid collision with the power lines, ठीक है ना। और ये जो भी बर्ड हैं, चूंकि ये टेंशन वायर रात में तो दिखेगा नहीं उनको, ठीक है ना, तो ये जो लाइन जा रही है और इसके ऊपर अगर फायर फ्लाइज है, आप इसको देख सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं कि इस तरीके से होगा कि रात में ये आपको दिखेगा नहीं, लेकिन अगर आपने क्या कर दिया कि अगर रात में इसके ऊपर फायर फ्लाइज अगर लग गए, ठीक है ना, तो ये इनको 50 मीटर की दूरी से ही, 50 मीटर्स की दूरी से ही इन बर्ड्स को दिख जाएगा, ठीक है ना, ये जो है आप दिख जाएगा इनको, ठीक है। और ये जो है ये क्या करेंगे, ठीक है, ये इस तरफ जाएंगे नहीं। तो ये फायर फ्लाइज का यही है कि इनको रात में ये इनको डिस्ट्रैक्टर का काम करेगा, 50 मीटर दूरी से ही इनको दिख जाएगा कि हाँ भाई यहाँ कुछ फायर फ्लाइज है जिसको इनके लिए खतरा दिखाई देगा। ये वायर को तो समझ नहीं पाते हैं, तो ये फायर फ्लाइज क्या करेगा, इनको यहां से डाइवर्ट करने का काम करेगा। So the firefly detectors have been installed along two stretches of approximately 6.5 kilometers selected between Chachad Dholia village in Pokhran tehsil of Rajasthan. ठीक है, चलिए यहाँ पे इसको अप्लाई किया जा रहा है, राइट सर एंड मैम। अब आ जाइए F A super Hornet fighter jets. Hello everyone, क्या हाल है, कहाँ है सभी लोग? सभी लोग सुन पा रहे हैं? हेलो गाइस, कहाँ है सभी लोग? तो देखो आज मैंने मैसेज एक बार भी देखा नहीं आप लोगों का। Hello everyone, everyone good good good, okay sir. लेकिन आज कुछ कम लोग हैं। अवा तुषार, संप्रियो, धर्मेंद्र, मोहम्मद नजीम, दिव्यांशु, वंदना, रवि, मनीष, प्रगति, धर्मेंद्र प्रताप, विनेश। ओके, हेलो एवरीवन, ठीक है, लाइक और शेयर नहीं किया गया आप लोगों ने। Okay sir and ma'am, so very good. चलिए नेक्स्ट आइए, F A eighteen super Hornet fighter jets है, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। ये जो फाइटर आपको दिख रहा है, this is called F A eighteen super Hornet fighter jets. ठीक है, अब ये न्यूज में क्यों है ये भी जान लीजिए। जो बोइंग है, बोइंग बोइंग कंपनी है जो जहाज बनाती है, प्लेन्स फाइटर्स को ये आप जानते हैं, उसने अनाउंस किया है, अभी हाल में अनाउंस किया क्या है सर, अनाउंस किया है successful demonstration of the compatibility of F A eighteen super Hornet fighter jets with the Indian Navy's aircraft carriers as part of its pitch for the Navy's fighter procurement. ठीक है ना, ये जो जहाज है ये अभी आने वाला है कहां पे, इंडियन नेवी के पास, इंडियन नेवी को मिलने वाला है, right. So F A eighteen super Hornet fighter jets ये किसके लिए जा रहा है, तो ये बना है इंडियन नेवी के एयरक्राफ्ट होगा, ठीक है ना, और ये बनाने का काम किया है किसने, बोइंग का है ये, ठीक है ना। तो इसका सक्सेसफुल डेमोन्स्ट्रेशन हुआ है इसकी कंपैटिबिलिटी को लेकर के, यानी कि जो इंडियन नेवी के जो वॉरशिप्स हैं, ठीक है ना, जो एयर कैरियर, जो कैरियर्स हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर्स जो जहाज जितने भी आपके पास हैं, तो उनकी कंपैटिबिलिटी देखी जाएगी। तो इसको सक्सेसफुली टेस्ट किया है इसने, किसने, बोइंग ने, जो कि इसको बनाता है। So announce the successful demonstration the compatibility, compatibility के लिए, ठीक है ना, कि हाँ भाई ये जो जहाज आपको दिया जा रहा है इंडियन नेवी के पास F A eighteen super Hornet fighter jets जो होंगे वो इसके लिए कंपैटिबल है या नहीं है, ठीक है। तो इसका सक्सेसफुल डेमोन्स्ट्रेशन उन्होंने कर दिया है, ये दिखा दिया है कि Indian Navy's aircraft carrier as part of its pitch for the India's fighter procurement, ठीक है, राइट। सो ये इंडियन नेवी के पास ये आने वाला है, बोइंग इसका डेवलपर है, और इसके लिए अभी जो सक्सेसफुल डेमोन्स्ट्रेशन हुआ है इसकी कंपैटिबिलिटी को चेक करने के लिए whether it is suitable for Indian Navy और नॉट, ठीक है। चलिए अब आइए देखते हैं कि जो डेमोन्स्ट्रेशन है that is held in coordination with US Navy on shore based facility at the Naval Air Station Patuxent River in Maryland in US, that's it. ये आपने देखा US Navy on shore board facility के पास हुआ ये। The demonstration shows that F-18 Super Hornet would be well with the Indian Navy short take off. अब ये देखिए, ये जो हॉर्नेट है ना, अब ये देखिएगा जो आपका जो इमेज आप देख पा रहे होंगे, ये बहुत है इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जान लीजिए थोड़ा सा कि ये जो आप इमेज देख पा रहे होंगे, तो ये जो इमेज है ये आप देख पा रहे होंगे, ये आप देखिएगा कि एक तरीके से ये जहाज पे, अब जो, जो पानी का जहाज होता है, आपने देखा होगा जो एयरक्राफ्ट कैरियर जो शिप्स होते हैं उनके पास रनवे बहुत बड़ा नहीं होगा ना, रनवे बहुत बड़ा नहीं होगा, तो इसको क्या है, शॉर्ट रनवे चाहिए होगा जिसपे कि ये रन सके, दौड़ सके और ये फ्लाइट ले सके, ठीक है। तो आप ये जो देख रहे होंगे ये जहाज के ऊपर ही जो वे जो कैरियर्स होते हैं, बड़े-बड़े जहाज होते हैं, आपने उसका जो डॉक बना होता है, तो आप देखिएगा क्या कि यहीं पर ये जो होता है, यहां पर में एक तरीके से आप देखेंगे ये जो जहाज होता है यहीं पर मैं आपको क्या है रनवे इतना ही मिलेगा, यानी कि शॉर्ट रनवे होगा जिसके ऊपर क्या आपको टेक ऑफ करना होता है, ठीक है। तो इसी कंपैटिबिलिटी जो चेक की गई, यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये जो इमेज आपको दिख रहा है ये, ये पूरा का इंस्टॉल, ये यही इमेज किया जाए कि किसी वॉरशिप का है जो एयर कैरियर है जिसके ऊपर में ये जो आपके पास रेज प्लेटफॉर्म आप देख पा रहे होंगे, ये रेज प्लेटफॉर्म उसी का है, ठीक है ना। तो यही कंपैटिबिलिटी चेक की गई है आपके यूएस नेवी के पास, राइट सर, कि हाँ ये भाई उसके साथ ये ठीक है या नहीं, ये इसके साथ फ्लाइट ले सकता है या नहीं कर सकता है। So this is the compatibility जिसको चेक किया गया है, ठीक है। तो यही हम लोग बात कर रहे थे कि इसमें यह बताया गया कि इसको शॉर्ट टेकऑफ चाहिए, Indian navy short take off, take off होना चाहिए। तो एफ एटीन जो सुपर हॉर्नेट है would be well with the Indian Navy short take off but arrested recovery system, arrested recovery system that is called STOBAR system and validate earlier stimulation studies done over the last 2 years, ठीक है ना, ये बात हो गई। अब as part of Boeing's proposed by India for India, Bharat के लिए, भारत के sustainment program, the Block 3 Super Hornets could be serviced in partnership with the Indian Navy as well as India and US based partnership throughout the life cycle of the aircraft, ठीक है ना। सो ये पार्ट ऑफ बोइंग का प्रपोजल है, by India for India, sustain, ये सस्टेनमेंट प्रोग्राम है। Block 3 Super Hornets 3 could be serviced in the partnership, इनकी सर्विसिंग की कभी जरूरत पड़ेगी तो Indian Navy, Indian Navy as well as India and US based partnership throughout the life cycle of the aircraft, यानी कि जो इसकी सर्विसिंग की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि सर्विस तो चाहिए होगा सुपर हॉर्नेट का, तो इंडियन नेवी और यूएस जो है ये दोनों मिलकर के इसको इसके लाइफ साइकिल को मेंटेन करेगा, ठीक है सर्स एंड मैम्स। चलिए, so this is the thing जो आपको ध्यान में रखना था सर्स एंड मैम्स, राइट। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, ये हमने देख लिया। सिग्निफिकेंस क्या है? अब क्या है कि एफ एटीन जो इसका पूरा नाम है, F eighteen block 3 super hornet, अगर इंडियन नेवी के पास आ जाता है तो जाहिर सी बात है हमारी जो फाइटिंग कैपेबिलिटी होगी वो बढ़ जाएगी, जो superior war fighting capability India की नेवी को प्राप्त हो जाएगा, ठीक है ना। सो हमें मिल जाएगा, इंडियन नेवी की जो फाइटिंग कैपेबिलिटी है, वॉर फाइटिंग कैपेबिलिटी, वो बढ़ जाएगी, ठीक है। दूसरा क्या है कि इसके साथ जो है इस हॉर्नेट के साथ आने के साथ जो इंडिया और यूएस के जो कॉपरेशन है ना, म्यूचुअल कॉपरेशन, ठीक है ना, उसके एक नए अवसर तलाशेगा in the in naval aviation, ठीक है ना, in naval aviation, naval aviation, ठीक है। तो इसमें क्या है, it is opportunity, it is an opportunity, it's looking as an opportunity between India and, uh, US जो है उनके बीच में कॉपरेशन को लेकर के। इसके अलावा हम देखते क्या है कि जो एफ ए एटीन है ये can also interface with the Navy's P eighty one as a force multiplier and also with the platforms under the induction, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, एक, uh, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है जो हमारे लिए किसके लिए भी जरूरी है, ये हमारे आर्ट एंड कल्चर और हिस्ट्री दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो आप इमेज देख पा रहे होंगे ये अब्दुल रहीम खाने खाना साहब का है, अब्दुल रहीम खाने खाना साहब का, ठीक है। चलिए आ जाइए, ये देखा हम लोगों ने। अब भी क्या है, ये न्यूज में क्यों था, ये क्यों न्यूज में था ये जान लीजिए। दरअसल क्या है कि रहीम खान साहब का टुम्ब है, मकबरा, इसको पब्लिक के लिए, जनता के लिए खोल दिया गया है after six years of restoration work. दरअसल क्या है कि इनका जो मकबरा था वो बिल्कुल जीर्ण शीर्ण पड़ा हुआ था, टूटा फूटा होता चला जा रहा था, तो इसको आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा इसका रेस्टोरेशन का काम किया जा रहा था। रेस्टोरेशन का काम शुरू हो गया, तो रेस्टोरेशन के काम को करने में पूरा छह वर्ष का समय लगा है। तो छह वर्ष के रेस्टोरेशन के काम के बाद इसको वापस पब्लिक के लिए खोल दिया गया है। Now you can go as a tourist, चाहे वो आप डोमेस्टिक टूरिस्ट हो या आप जो भी इंटरनेशनल टूरिस्ट हो, ठीक है ना, आप जाके घूम सकते हैं, टहल सकते हैं, वहां आप जा सकते हैं, ठीक है ना। That's why it came into the news, क्योंकि रेस्टोरेशन का काम था, ये हो गया। तो अब ये एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, आप मेडिवल पीरियड से ये आपको मालूम है, ठीक है ना, मुगल काल से जुड़े हुए हैं, एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, तो कभी भी सवाल आपके एग्जामिनेशन में उठा करके डाल सकता है, ठीक है। That's why it was in the news, sirs and ma'ams. तो देखते हैं, Rahim Khan Khana's tomb was open to public after six years of restoration, ठीक है ना। Perhaps the largest conservation project over ever undertaken for any monument by national importance in India. और शायद ये अभी तक का सबसे बड़ा restoration, largest, perhaps the largest conservation project रहा है जो कि आ, किसी मॉन्यूमेंट के लिए किया गया है, किसके द्वारा, जो कि नेशनल इंपॉर्टेंस का इंडिया में। सो, सबसे मतलब देखेंगे लार्जेस्ट कंजर्वेशन प्रोजेक्ट रहा है जो कि इतना लंबा समय लगा है इसको कंजर्व करने में, ठीक है। सो रहीम खान खाना's tomb is there, ठीक है। चलिए आ जाइए। अब जो अब्दुल रहीम खान खाना है ना, इनको सिंपली रहीम के नाम से जाना जाता है, रहीम, इनको सिंपली इनको रहीम भी बोलते थे। इनका जो टाइम पीरियड है यह है पंद्रह सौ छप्पन में इनका जन्म होता है और सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है, सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में, ठीक है, पंद्रह सौ छप्पन एंड सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है। और पॉपुलरली इनको जाना जाता है किस नाम से, ये रहीम के नाम से जाना जाता है, popularly known as Rahim, Abdul Rahim Khan Khana, ठीक है। He was a poet, he was a poet who lived in India during rule of Mughal Emperor Akbar. Akbar के दरबारी थे ये, ठीक है, ये इनके कवि थे। और आप जानते हैं कि नवरत्नों में अब्दुल रहीम खाने खाना भी शामिल थे। And he was the son of Abdul Rahim Khan Khana, आप जानते हैं बैरम खान, और अकबर के ट्रस्टेड गार्जियन एंड मेंटोर थे। अब देखिए, आपको ये शायद मालूम होगा, मैं थोड़ी कहानी आपको बताना चाहूंगा, आप लोगों को शायद मालूम होगा, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है।
हुमायूं के बारे में आप जानते हैं कि हुमायूं, थोड़े से कहानी दो मिनट सुन लीजिए। हुमायूं था, हुमायूं बाबर, बाबर का पुत्र हुआ और बाबर ने यहां पर मुगल साम्राज्य की स्थापना करी। लेकिन बाबर के पास यह अपॉर्चुनिटी मिल ही नहीं पाया कि वो भारत में यहां राज्य साम्राज्य निर्माण तो कर गया, लेकिन अपने साम्राज्य को कंसोलिडेट कर पाए उसके पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं था। बहुत ही जल्दी बाबर की कहानी सिमट गई और उसने विरासत में एक बिल्कुल कांटों भरा ताज अपने पुत्र हुमायूं को दे दिया। कांटों भरा ताज क्यों? क्योंकि इस समय उसके पास दो बड़े चैलेंज थे जिसका समाधान उसने नहीं किया था बाबर ने। पहला तो ये पूर्वी अफगान, पूर्वी अफगानों को उसने जो है सो क्या किया, उसकी समस्या को छोड़ दिया था हुमायूं के लिए। और पूर्वी अफगानों में एक होगा शेरशाह जो सबसे ज्यादा परेशान करेगा किसको, हुमायूं को। और ये शेरशाह जो होगा वो एक समय हुमायूं को भारत छोड़ने पे भी विवश कर देगा 1540 ईस्वी में कन्नौज की लड़ाई में उसको डिफीट करने के बाद। और 1540 से लेकर 1555 के नवंबर तक आप देखेंगे इस पीरियड में, 15 साल के पीरियड में यहां पर सूर वंश की स्थापना होती है, यानी कि पूर्वी अफगानों की संभावना होती है। यानी कि पूरे मुगल पीरियड में आप देखेंगे तो एक इंटरम दिखाई देगा आपको, एक गैप दिखाई देगा जिसमें सूर वंश यहां पर स्थापित हो गया, ठीक है ना। फिर नवंबर 1555 में फिर क्या देखते हैं कि जो आपके पास जो हुमायूं होता है वो वापस इंडिया को प्राप्त करता है, बट बहुत ही अनफॉर्चुनेट उसका डेथ हो जाता है क्योंकि वो जनवरी में ही अपनी जो लाइब्रेरी है उसकी सीढ़ियों से लुढ़क करके गिर करके मर गया। तो एक ब्रिटिश हिस्टोरियन ने उन्होंने कहा कि जो हुमायूं है वो उसके बारे में कहा कि जीवन भर ठोकरें खाता रहा, ठोकरें खाता रहा, ठोकर खा करके इसकी मृत्यु हो गई, ठीक है ना। That was the Dodwell's statement, उसने ये कहा। अब रही बात कि आप देखेंगे कि जब हुमायूं का ये जीवन जो था, जिस समय उसका उसका आ, उसका विवाह होता है, ठीक है ना, इनकी मदर से, ठीक, सॉरी सलीम की मदर से, जहांगीर की, हुमायूं का जहांगीर की मदर से, ठीक है ना, हमीदा बानो बेगम से, उस समय वो एग्जाइल में था। जिस समय शेरशाह उसे यहां से भारत से भगा रहा था, उसी दौरान हमीदा बानो बेगम से उसका विवाह होता है। और वहीं पर अब देखेंगे भागते भागते ही अकबर का जन्म होता है, ठीक है ना, अकबर का जन्म होता है। और अकबर का जन्म जब हो रहा था, यानी कि कंप्लीट जन्म के समय से लेकर के जो हुमायूं का जो लाइफ है, that was in the exile. अब हुमायूं के पास इतना समय ही नहीं था कि अपने बच्चों के लिए समय दे पाए, ठीक है। तो उसने उसके लिए एक मेंटोर रखा जिसका नाम है बैरम खां। बैरम खां खुद पढ़ा लिखा आदमी नहीं था, लेकिन बहुत बड़ा तलवारबाज था, बहुत बड़ा योद्धा था। तो उसने अकबर को युद्ध कला में माहिर कर दिया, बट अकबर रिमेन इलिटरेट, वो इलिटरेट रह गया, ठीक है। मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं। तो बैरम खां जो है ना, सो उसके प्रोटीज में ही, प्रोटीज में भी किसके, बैरम खां के नेतृत्व में ही, आ, के संरक्षण में ही अकबर का पूरा लालन पालन होता है। आप जानते हैं कि जैसे ही जब हुमायूं वापस ईरान की तरफ से आ रहा था इधर इंडिया में, और जनवरी 1556 में जब उसका डेथ हो गया, तो बैरम खां ने ही इसे अकबर को क्या किया था, गद्दी पर बिठाया था। लेकिन आगे आप जानते होंगे शायद कि अकबर और बैरम खां के बीच में ही अनबन हो गई थी और एक तिलवारा की लड़ाई होती है जिसमें बैरम खां को डिफीट करता है अकबर, और अकबर को, अकबर जो है बैरम खां को मक्का जाने के लिए क्या कर देता है, बाध्य कर देता है। जब रास्ते में जाता था तो कहते हैं कि किसी अफगान ने उसकी हत्या कर दी।
तो अकबर जो है सो गद्दी पर बैठ गया, ठीक है ना। और इसका मतलब क्या है कि अकबर जो है सो बैरम खां के संरक्षण में पला बड़ा। तो अकबर ने क्या किया कि उनकी जो बेगम है, जो बैरम खां की बेगम है, उनसे निकाह करता है, इसलिए नहीं कि उनको रेस्पेक्ट दिया जा सके, उनको एक प्रोटेक्शन दिया जा सके। और उन्हीं का पुत्र है कौन, ये है कौन, ये अब्दुल रहीम खान खाना। सो ये जो पुत्र है अब्दुल रहीम खान खाना, ये बैरम खां के पुत्र हैं, ठीक है ना। अब किसके हैं, बैरम खां के पुत्र हैं, और इसको सम्मान देकर के उसको अपने अपने कोर्ट में वो रखता है। इतनी कहानी आप लोगों को शायद पता होगी, ठीक है ना। सो मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं, ठीक है, इतनी बात समझ पा रहे हैं। सो अब्दुल रहीम खान खाना क्या करता है, सो इसी का पुत्र है। तो बैरम खां का संबंध समझ में आ गया, बहुत सारे लोगों को पता होगा कि बैरम खां और अकबर के क्या संबंध थे। बैरम खां ने ही अकबर को पाला पोसा, लेकिन बाद में ही डिफरेंसेस होने की वजह से सो बैरम खां और अकबर के बीच में लड़ाइयां होती है, तिलवारा की लड़ाई, और उसके बाद वो जो है सो मक्का की तरफ चला जाता है। रास्ते में उसे किसी अफगान, अज्ञात अफगान के द्वारा उसकी हत्या कर दी जाती है। इधर वो उसकी बेगम से विवाह निकाह करेगा, और यही जो, जो अब्दुल रहीम खान खाना है, जो बैरम खान का पुत्र है, उसको सम्मान देते हुए अपने नवरत्नों में शामिल करेगा, ठीक है। तो ये कहानी है आपके पास। सो अकबर, सो बैरम खान अकबर trusted guardian and mentor हुआ करते थे, ठीक है, राइट सर्स एंड मैम्स। चलिए आ जाइए नेक्स्ट आ जाइए। आपने देखा he was one of the nine important ministers, जो कि आप बोलते हैं नवरत्न होता है, उसमें से बैरम खान एक था, जो मैंने आपको बता दिया। जो बैरम खान है, apart from writing various dohas, Rahim translated Babur's memoirs, Baburnama and Chagatai language to Persian language, ठीक है ना। आप जानते होंगे शायद आपको कि बाबर का जो अपना है, आ, जो उसकी ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है ना, बाबरनामा, ठीक है ना, जिसको पहले तुज़ुके बाबरी कहा जाता है, तुज़ुक ए बाबरी, उसे बाबरनामा से उसने ट्रांसलेशन किया। सो बाबरनामा और तुज़ुके बाबरी में फर्क क्या है? जो बाबरनामा है that is the Persian translation, जो कि जो बाबर ने लिखा था वो that was in Chagatai Turk, वो टर्किश लैंग्वेज में था। बाद में इसे क्या कर दिया, अब्दुल रहीम खान खाना ने फारसी भाषा में क्या किया, अनुवाद किया, क्योंकि मुगलों की जो कोर्ट लैंग्वेज थी वो थी फारसी, दैट वाज पर्शियन, ठीक है। तो इसने क्या किया, इसने कई दोहा लिखे रहीम ने, ट्रांसलेटेड बाबर्स मेमोयर, यानी कि जो उसकी आत्मकथा है बाबरनामा, फ्रॉम चगतई लैंग्वेज, जो चगतई भाषा में, जो तुर्की भाषा है चगतई लैंग्वेज से, उसने पर्शियन लैंग्वेज में फारसी भाषा में इसका अनुवाद किया। He had an excellent command over the Sanskrit language also. वो संगीत में भी उतना ही पारंगत था जितना चगतई तुर्क में, फारसी में, उतना ही वो संस्कृत में भी उतना वो क्या था, पारंगत था, प्रकांड विद्वान था। मेरी बातें सब लोग समझ पा रहे हैं? Is it okay sirs and ma'ams? तो इन बातों को थोड़ा सा ध्यान में रखिए sirs and ma'ams, right. So ये आपके ध्यान में होना चाहिए। संस्कृत में उसने कुछ किताबें लिखी, ये भी याद रखिएगा। संस्कृत में he wrote two books on astrology, astrology पे लिखा, दो बुक लिखा एस्ट्रोलॉजी पे। उसके बाद लिखा खेतानुकुल काटुकम एंड दवात्री मिसद्यम गवाली, ये ना खेताकुटुकम और द्वात्री मा साडोनो गावली, ये उसकी दो किताबें लिखी गई हैं जो संस्कृत में ज्योतिष पर लिखी गई दो पुस्तकें हैं, ठीक है ना। इन दोनों के नाम को याद रखिएगा, बेहद महत्वपूर्ण नाम है ये।
ये दोनों को, गावली को भी और टुकम को भी, कौकुटकम को भी, ठीक है, इन दोनों किताबों को याद रखें। This is very important book, ये जनरली आप अपने बुक्स में नहीं पाएंगे, बट ये न्यूज में रहा हुआ है, इसलिए इस दोनों बुक को प्लीज याद रखिएगा, that is very important. Sir मैंने आपको पूरे रिलेशन को एस्टैब्लिश करके आपको बता दिया, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सामान्य तौर पे जब भी आप किसी भी किताब को पढ़ेंगे, चाहे आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं या कोई भी अन्य बुक पढ़ते हैं या आर्ट एंड कल्चर की बुक पढ़ते हैं, जनरली ये दोनों किताब के नाम आपको दिखाई नहीं देते हैं, तो इन दोनों किताब के नामों को प्लीज और प्लीज याद रख लीजिएगा। These are the Sanskrit book written on astrology by Abdul Rahim Khane Khana, जो कि अकबर के नवरत्नों में एक था, ठीक है। चलिए, सो कहाँ है सर आज आप लोग सभी लोग दिख नहीं पा रहे हैं सर? हो गया साइलों का? ओके, आ जाइए सर। अब ये इसका जो लोकेशन है वो कहाँ है? जो अब्दुल रहीम खान खाना का जो लोकेशन है हुमायूं के मकबरे के बगल में ही है। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है और उसी के बगल में है Humayun tombs in New Delhi, उसके ही सिचुएटेड नियर है, near Humayun tomb in New Delhi. So Abdul Rahim Khan Khana का मकबरा कहाँ है ये भी याद रखिएगा, that is in Delhi. It was built by his wife in 1598 and his body was placed in 1627, ठीक है ना। ये जो अब्दुल रहीम खान खाना का जो मकबरा बनाया गया था उसकी बेगम के द्वारा बनवाया गया था, उसके लाइफ में ही बनवाया गया था। बाद में 1627 ईस्वी में इसमें क्या कर दिया गया, इसी के अंतर्गत जो उसकी बेगम के द्वारा यह मकबरा बनाया गया था इसमें इसे दफना दिया गया 1627 में, ठीक है, राइट सर एंड मैम्स। चलिए ये सब याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है सर। और यूपी में तो इस टाइप के प्रश्न पूछे ही जाते हैं, ठीक है ना। यूपी में हो, यूपी पीसीएस में हो, बीपीएससी में हो, तो इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं कि भाई अब्दुल रहीम खान खाना का मकबरा किसने बनवाया, खुद बनवाया, बेगम ने बनवाया। देखिए जाकर के ऐसे प्रश्न आपको पूछे जाएंगे किसी भी दूसरे इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी को लेकर के, ठीक है। चलिए आ जाइए, हो गया। Comparison with the Taj Mahal. Five decades before the Taj Mahal was built by Shah Jahan, it was Abdul Rahim Khan Khana who built a tomb in Delhi in memory of his wife Mah Banu, ठीक है ना। Akbar Rahim Khan Khana who built a tomb in Delhi in memory of his wife Mah Banu. ये याद रखिएगा कि अब्दुल रहीम खान खाना की बेगम का नाम क्या था, तो ये नाम है साहब Mah Banu. It was the first Mughal tomb built for a woman. और ये माहबानू का जो बेगम जो जो टुम्ब है ना, ये built for a woman, it was the first Mughal tomb था जो किसी महिला के लिए बनवाया गया था, किसी भी वुमेन के लिए बनवाया गया था। याद रखिए सर, बहुत इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, आप लोग समझ नहीं पा रहे, so please just try to understand them, ठीक है। सो हेलो एवरीवन, सभी लोग समझ पा रहे हैं या नहीं? Is it okay? So these are the very important piece of information जो आपको ध्यान में रखना होगा। After his death in 1627, Rahim was also buried besides his wife, just like Shah Jahan was in the Taj. ठीक है ना, जिस तरीके से ताजमहल में मुमताज बेगम और उसके बगल में ही शाहजहां को दफनाया गया, उसी तरीके से जो है आप देखेंगे महाबानू के बाद महाबानू को, को वहां पर दफनाया गया और उसके बाद उसी के बगल में अब्दुल रहीम खाना खाना को दफना दिया गया। तो ये याद रखिएगा, फर्स्ट मुगल टूम सर, बहुत इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, built for a woman is Mahabanu's, ठीक है ना। चलिए अब ये उस्ताद देबो, इनके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा कर लें, फटाफट कर लेते हैं, बात कर लेते हैं हम लोग हैं।
ठीक है, आ जाइए। सो उस्ताद बानो, ये देख सकते हैं, ये, ये पीटीआई से लिया गया है। अब ये क्या है, उस्ताद देवो कौन है? उस्ताद देवो अभी उनका हाल में निधन हो गया है, ठीक है ना, उनका निधन हो गया है, died in Mumbai after diagnose with non Hodgkin lymphoma. एक बीमारी है नॉन हॉजकिन्स लिम्फोनोमा नाम की बीमारी की वजह से उनका डेथ हुआ है। Ustad Debo was Indian contemporary dancer and choreographer. इनका कौन से फील्ड से संबंधित है, ये अक्सर एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो he was associated with Indian contemporary dancer and choreographer हैं ये, ठीक है। And he was the pioneer of modern dance in India. Modern dance के इंडिया में वो पायनियर हैं, अग्रणी डांसर्स में से हैं। सो इंडियन कंटेम्प्रेरी डांसर हैं, कोरियोग्राफर रहे हुए हैं, pioneer of modern dance in India. And he introduced to Kathak, वो कथक में थे by Guru Prahlad Das when he was 6, और he was also expert in Kathak dance. उनके गुरु का नाम था Guru Prahlad Das. When he was at the age of 6, तब उन्होंने गुरु प्रहलाद दास से कथक नृत्य की क्या कहती शिक्षा ली थी। गुरु प्रहलाद दास, मैं छोटा सा कर दे रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, ही लेटर लर्न कथकली, फिर उन्होंने कथक के अलावा कथकली को भी सीखा, कथकली को भी सीखा under Guru E Krishna Panicker and mastered the modern dance techniques of Maratha gharana, ठीक है ना। और उसके बाद उन्होंने मास्टर किया मॉडर्न डांस टेक्निक्स को of Maratha gharana, Maratha gharana and Joss Lemon in London and New York. He collect, co collaborated with several international artists, including Pina Bausch, um, Boss, Alison Baker, Chase and Pink Floyd. ठीक है ना, इन सबों के साथ मिलकर उन्होंने काम भी किया। हिज अचीवमेंट में क्या गया है कि अवार्डेड है संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 1996, पद्मश्री इन 2007। ठीक है, फटाफट ये देख लिया हम लोगों ने, ये उनकी उपलब्धियां हैं। लास्ट देख लेते हैं ये क्या है, यूएन पॉपुलेशन अवार्ड फॉर 2020। ये क्या है सर, इसके बारे में बात कर लेते हैं। Helpers India has been given, has been presented in the UN Population Award for 2020 institutional category में according to release issued by UNFPA. Institutional category में ये मिला किसके पास है, हेल्पर्स इंडिया को ये अवार्ड दिया गया है, presented the UN Population Award for 2020। ठीक है, यूएन पॉपुलेशन अवार्ड 2020 सर, 2020। ठीक है, हो गया सारे लोगों का, ये देख लिया आपने, that is very important source maps. ये सारा का सारा न्यूज आपने देख लिया। It is established by United Nations General Assembly. United Nations General Assembly के द्वारा 1981 में इसको एस्टैब्लिश किया गया था। United Nations Population Award recognizes contribution in the fields of population and reproductive health. Population award दिया गया है उनको किसके लिए, कंट्रीब्यूशन क्या था जिसके लिए इनको दिया गया है in the field of population and reproductive health, reproductive health के लिए दिया गया है सर। ठीक है, ये दो फील्ड में उनके कार्य को करने के लिए किया गया। ठीक है सर, चलिए हो गया।
Done sir. The committee for the United Nations Population Award, which made the selections, is chaired by Ion Jinga, the permanent representative of Romania to the United Nations as composer representative of the That's it. इसमें अपनी जरूरत नहीं है हमारे पढ़ने की। इंडिया का अचीवमेंट क्या है? पहली बार हुआ है कि first time in the history of UN Population Award, the honor is being conferred to an Indian institution. पहली बार किसी भी भारतीय संस्था को ये अवार्ड मिला है। द फर्स्ट टाइम कोई इंडियन इंस्टीट्यूशन को मिला है UN Population Award, first time, इसलिए it becomes very important for you. ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण आपके लिए हो जाता है, ठीक है ना। Next, the last time the award came to India was 20 years ago, back in 1992, when it was awarded to Mr. JRD Tata as individual laureate, ठीक है ना। इससे पहले 28 वर्ष पहले इंडियन किसी इंडियन को मिला था ये अवार्ड 1992 में, तो ये क्या था कि इसको इंडिविजुअल कैटेगरी में मिला था जेआरडी टाटा को as an individual category, individual category में, राइट सर एंड मैम। तो ये सर याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, don't forget it, don't forget it sir, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज ध्यान में रखिए। Help India, which has been working for the cause and care of disadvantaged other older persons to improve their quality of life for over 4 decades, is the first time, first Indian institution to receive this award. ठीक है, चलिए हो गया। So this was the important piece of information sir and ma'am. और आपको बता दूं कि 28 तारीख से मेरी पूरा का पूरा बैच शुरू हो रहा है। यू कैन, अच्छा, for PDF you can join this group Polity Guru, ये मेरा टेलीग्राम लिंक है, आप इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। Polity गुरु टेलीग्राम लिंक है, आप you can join this, right. So आप ये देख पा रहे होंगे जो मेरे बैचेस हैं वो आपको मिलेंगे। PAWAN10 का कोड यूज कीजिए, 28 तारीख से पूरा का पूरा कंप्लीट बैच आ रहा है 28 दिसंबर से। Don't forget to join this batch. अगर आप चाहते हैं मेरे साथ जुड़ करके पढ़ाई करना, अगर आप चाहते हैं मेरे गाइडेंस में रहे, मेरे मेंटोरशिप में रहे, then you can take this, ठीक है sir and ma'ams. So this is the, this is the code PAWAN10, ठीक है। और आइकॉनिक में कोई अगर आना चाहते हैं मेरे गाइडेंस में, तो आइकॉनिक की फीस रिवाइज होने वाली है, डोंट मेक अ डिले, फटाफट आ जाइए। आइकॉनिक का फीस आप ले सकते हैं आफ्टर 10% डिस्काउंट, ये आपको फीस दिख जाएगी, आप देखिएगा, ठीक है ना। चलिए, सो चलिए सर मिलते हैं अभी 11:30 बजे। आज इंपल्स भी अपना इंपल्स के प्रोग्राम में भी हम लोग मिलते हैं। इंपल्स का प्रोग्राम है आज इंट्रोड्यूस करेंगे हम लोग, इंट्रोडक्शन होगा हमारा, एंड देन फिर क्लास को हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। इंट्रोडक्शन में लोग कैसे मूव करेंगे, क्या करने वाले हैं, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे इंपल्स के प्रोग्राम में 11:30 बजे। और 2 बजे फिर BEAT है, फिर 4 बजे अपना यूट्यूब है, फिर 6 बजे प्लस वाले लोग हैं, फिर रात के 10 बजे स्पेक्ट्रम है। स्पेक्ट्रम की मॉडर्न हिस्ट्री के ऊपर जो हम लोग बात करें उसके ऊपर हम लोग बातचीत करेंगे। सो मिलते हैं फिर सर 11:30 बजे। Till then bye bye, take care everyone, lots of love and blessings, enjoy a wonderful day.